बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। तो आज हम यूट्यूब चैनल फजर किचन में बना रहे हैं वाइट मटर पुलाव, जो कि बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तैयार होता है। इस रेसिपी में आपको कुछ टिप्स और ट्रिक्स दूंगी जिन्हें फॉलो करते हुए इस तरह से आपका पुलाव भी अच्छा बनेगा। तो अब चलें बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी वाइट मटर पुलाव बनाना स्टार्ट करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट,
लाल सब्सक्राइब बटन को क्लिक कीजिए, साथ दी गई बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी मज़ेदार रेसिपी का नोटिफिकेशन आप भी पा सकें। शेयर थम्स अप दीजिए।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाइट मटर पुलाव बनाने के लिए हमने 800 ग्राम राइस ले लिए हैं, यानी कि चावल। यहाँ पर मैं चावल बनास्पति यूज़ कर रही हूँ, आप कोई से भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमने एक बर्तन में पानी ले लिया है, चावल डालेंगे इसमें, मिक्स करेंगे। चावल को हमने 15 मिनट तक भिगो के रख दिया है पानी में। तो अब चलें वाइट मटर पुलाव बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हमने एक कढ़ाई ले ली है और फ्लेम ऑन कर लेंगे और इसमें हम वन कप ऑयल ऐड करेंगे। तीन अदद दालचीनी स्टिक, पाँच से छः अदद गोल काली मिर्च, पाँच से छः अदद लौंग, दस से बारह अदद गोल काली मिर्च, दस से बारह अदद लौंग ऐड करेंगे। मिक्स करेंगे और हल्का सा इनको कड़कड़ा लेंगे ऑयल में। One and half teaspoon ginger garlic paste. Ginger garlic की खुशबू आने तक भूनेंगे। दो अदद दरमियाने साइज़ के प्याज लिए हैं और इस तरह से रफली कटिंग कर लिए, ऐड करेंगे, मिक्स करेंगे। दो अदद हमने गरम मसाले की इलायची ले ली है, बड़ी वाली, ऐड कर देंगे और मिक्स करेंगे। तीन से चार अदद सब्ज़ इलायची, इनके मुंह खोल के ऐड करेंगे, मिक्स करेंगे और टू टेबल स्पून पानी ऐड करेंगे, मिक्स करेंगे। दो दरमियाने साइज के टमाटर लिए हैं और इस तरह से रफली कटिंग कर लिए, ऐड करेंगे। पाँच अदद हरी मिर्च, जिनको हमने कट लगा लिया है बीच से। One tablespoon chilli flakes, mix करेंगे अच्छे से। और अब इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून नमक, वन टेबल स्पून चीनी। चीनी हमने इसलिए ऐड की है, ये एक टिप है, इससे जो है वो मटर ग्रीन रहते हैं, कलर चेंज नहीं होता मटर का। 500 ग्राम हमने मटर ले लिए हैं जिनको अच्छे से वॉश कर लिया है और अब इसमें ऐड कर देंगे मटर, मिक्स करेंगे अच्छे से। अब इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून खुश्क धनिया, मिक्स करेंगे अच्छे से। आप उस पॉइंट पर भी ऐड कर सकते हैं जब आपने कुछ मसाले ऐड किए थे। पाँच मिनट हम मटर को भून लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून गरम मसाला। मिक्स करेंगे अच्छे से। ये हमने एक कौल चावल का लिया था और दो कल पानी ऐड करेंगे। और अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। मिक्स करेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे one tablespoon Chinese salt. इससे फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। मिक्स करेंगे। अब ऊपर से कवर कर देंगे जब तक कि बॉयल नहीं आ जाता। अब माशाल्लाह कवर रिमूव करेंगे। माशाल्लाह आप देख सकते हैं, अच्छे से बॉयल आ चुका है। और इस तरह से जिनमें हमने राइस को भिगोया था, वो पानी हमने निकाल लिया है और अब ऐड करेंगे राइस। अब हल्के हाथ से मिक्स करेंगे। इस पॉइंट पर आप नमक चेक कर सकते हैं। अब पाँच मिनट तक ऊपर से कवर कर देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, कवर रिमूव करेंगे। हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। अब इस पॉइंट पर हम कुछ धनिया और हरी मिर्च जिनको हमने कट कर लिया है, ऐड करेंगे। और अब हमने राइस को दम पर लगा दिया है तकरीबन पंद्रह मिनट तक। माशाल्लाह पंद्रह मिनट हो चुके हैं, कवर रिमूव करेंगे। मिक्स करेंगे हल्के हाथों से। अब हम वाइट मटर पुलाव को डिश आउट कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, डिश आउट करेंगे। माशाल्लाह आप देख सकते हैं एक एक चावल का दाना अलग अलग है। और आप देख सकते हैं मटर का कलर भी चेंज नहीं हुआ। माशाल्लाह वाइट मटर पुलाव को डिश आउट कर लिया है। माशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तैयार हुए हैं। I hope कि मेरी आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। इससे आपको मेरी मज़ेदार रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले फ्री में देखने को मिलेगा। रेसिपी अच्छी लगी है, लाइक करें, शेयर करें ऑल फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे। अपना और अपने प्यारों का रखें बहुत ज़्यादा ख्याल। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।